आप सबको जय मसीह की। प्रभु का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर सुबह के लिए जो परमेश्वर पिता ने हमारे जीवन में दी। और हम सब धन्यवाद कर हम सब अपना अपने हृदय से प्रभु का धन्यवाद करें कि परमेश्वर ने हमें रात भर संभाल कर एक नई सुबह को हमारे जीवन में दिया। इस बात के लिए हम परमेश्वर पिता का धन्यवाद करें। तो आइए हम सब मिलकर परमेश्वर के जीवित वचन से पढ़ें। भजन संहिता 103 में परमेश्वर का वचन कुछ इस प्रकार से कहता है, हे मेरे मन यहोवा को धन्य कह और जो कुछ मुझ में है वह उसके पवित्र नाम को धन्य कह। हे मेरे मन यहोवा को धन्य कह और उसके किसी भी उपकारों को न भूलना। वह तो तेरे सब अधर्मों को क्षमा करता और तेरे सब रोगों को चंगा करता है। वही तो तेरे प्राणों को नष्ट होने से बचा लेता है और तेरे सिर पर करुणा और दया का मुकुट बांधता है। वही तो तेरी लालसाओं को उत्तम पदार्थों से तृप्त करता है और जिससे तेरी जवानी उकाब के समान नई हो जाती है। यहोवा सब पिसे हुओं के लिए धर्म और न्याय का काम करता है। आमेन। धन्यवाद देते हैं जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर प्रभु इस सुंदर समय के लिए प्रभु, विशेषकर हम धन्यवादी हैं प्रभु आज की इस सुंदर सुबह के लिए पिता परमेश्वर। प्रभु जी आज की सुबह में पिता परमेश्वर हर एक जन जो इस प्रार्थना को सुन रहा है पिता परमेश्वर, उन सबको आपकी पवित्र उपस्थिति में लेकर आते हैं यीशु मसीह। आपसे दुआ करते हैं, आपसे विनती करते हैं प्रभु एक एक के जीवनों के लिए पिता परमेश्वर कि प्रभु आज के दिन में परमेश्वर पिता आप उन्हें संभाले, अपने ज्ञान बुद्धि समझ प्रदान करें प्रभु जी, और हर एक शैतान की युक्तियों से, शैतान के कामों से पिता परमेश्वर आप उन्हें बचाएं प्रभु। हर एक दुष्ट के कामों को हम उनके जीवनों से नष्ट करते हैं पिता। हर एक पिता परमेश्वर गड़बड़ियों को उनके जीवन से नष्ट करते हैं मेरे प्रभु जी। हम प्रार्थना करते हैं प्रभु कि आप परमेश्वर पिता दया करने वाले प्रभु हैं, अनुग्रह करने वाले प्रभु हैं, आप करुणामय परमेश्वर हैं पिता, और आप हमें भली वस्तुओं से तृप्त करना जानते हैं। विशेषकर आज हम धन्यवादी हैं प्रभु इस वचन, इन वचनों के लिए पिता जो आपने हमारे हृदय में बोया है पिता। प्रभु जी ये वचन एक एक के जीवन में फलदायी हो प्रभु, एक एक के जीवन में प्रभु जी ये फल लेकर आए प्रभु जी। पिता आज के दिन भर में हर एक के साथ प्रभु आपकी उपस्थिति बनी रहे पिता परमेश्वर। प्रभु जी आपके लिए कोई काम असंभव नहीं है पिता। प्रभु जी हर एक के कामों को आप सफल करें, हर एक के जीवन के उद्देश्यों को आप सफल करें प्रभु जी, उनके फ्यूचर की प्लानिंग को आप सफल करें पिता। प्रभु जी आप उन्हें, प्रभु जी आपका वचन कहता है कि आप प्रभु हर एक को उनके रोगों से चंगा करते हैं पिता। यीशु मसीह आपका वचन प्रभु हर एक के जीवन में कार्य करे पिता, जो आज की सुबह में अपने आप को बीमार महसूस कर रहे हैं, यदि वह वो अपने जीवन में बीमारियों में पड़े हैं, अपने शरीर के दर्द में पड़े हैं और किसी भी प्रकार की समस्या में पड़े हैं, यीशु मसीह क्योंकि आप चंगा करने वाले प्रभु हैं पिता, आप उनके रोगों से प्रभु जी उन्हें चंगाई दीजिए पिता परमेश्वर, क्योंकि आप कभी भी पिता परमेश्वर हमें ऐसे ही नहीं छोड़ते हैं, वरन प्रभु आप हमें हमारी बीमारियों से निकाल कर चंगा करते हैं प्रभु यीशु। सारी बीमारियों के लिए प्रार्थना करते हैं प्रभु पिता, चाहे वो कैंसर की बीमारी है प्रभु, शुगर की बीमारी है, बीपी की, बीपी की बीमारी है, ब्रेन ट्यूमर की बीमारी है, वाइट स्पॉट की बीमारी है, मिर्गी की बीमारी है, पाइल्स की बीमारी है, यीशु मसीह के नाम से उन सारी बीमारियों को डांट कर उनके जीवनों से आज्ञा देते हैं कि वो बीमारी उनके जीवनों को छोड़कर चली जाए। पिता परमेश्वर चंगाई भरे हाथ को रखिए प्रभु उनके ऊपर और अब भी और इसी वक्त उन्हें चंगाई दीजिए पिता परमेश्वर अपने वचन के अनुसार, क्योंकि आप हर एक के रोगों को चंगा करने वाले परमेश्वर हैं। पिता परमेश्वर यदि किसी की बॉडी में एलर्जी है प्रभु, चाहे वो किसी भी प्रकार की एलर्जी है प्रभु, एलर्जी से प्रभु आप छुटकारा दें पिता परमेश्वर। हम प्रार्थना करते हैं प्रभु नौजवानों के लिए पिता परमेश्वर कि प्रभु जो गलत संगति में पड़ गए हैं, जो नशे में पड़ गए हैं पिता परमेश्वर, जो ड्रग्स लेते हैं पिता यीशु मसीह नासरी के नाम से प्रभु उन बच्चों के लिए, उन नौजवानों के लिए प्रार्थना करते हैं, उनके जीवनों को आप सेव करें पिता प्रभु जी। हर एक वो गलत आदतें उनके जीवनों से नाश करते हैं पिता परमेश्वर, जो पिता ये सारे नशे की लत हैं जो उनके जीवन में है, यीशु के नाम से प्रभु वो सारी लत उनके जीवन से चली जाए। बात देते हैं प्रभु जी। हम प्रार्थना करते हैं प्रभु उन लोगों के लिए प्रभु जो अपने फ्यूचर की प्लानिंग को कर रहे हैं, अपने बिज-, अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं प्रभु जी, आप उनके कामों को सफल करें पिता परमेश्वर। प्रभु जी जो पिता परमेश्वर अपने जीवन में प्रभु बहुत ज़्यादा निराश हैं प्रभु जी, जो अपने जीवन में बहुत ज़्यादा हताश हैं परमेश्वर, अपने रिलेशनशिप को लेकर, अपने बच्चों को लेकर, उनके फ्यूचर्स की टेंशन को लेकर, अपने रिश्ते ना होने की टेंशन में पिता आप उनको पिता भली बातों से तृप्त करें पिता परमेश्वर। आप उनकी योजनाओं को सफल करें, आप उनकी प्लानिंग्स को सफल करें पिता परमेश्वर। प्यारे पिता हर एक के जीवन में आप अद्भुत कार्य कीजिए प्यारे पिता परमेश्वर। हम धन्यवाद करते हैं प्रभु जी, जिन लोगों के काम प्रभु जी बनते बनते रुक जाते हैं प्रभु, उनके कामों की हर एक रुकावटें हम उनके जीवनों से कैंसिल आउट करते हैं प्रभु। धन्यवाद देते हैं मेरे प्रभु जी। हम प्रार्थना करते हैं प्रभु जी उन नौजवानों के लिए प्रभु, उन लोगों के, उन बच्चों के लिए, उन लोगों के लिए जो अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं पिता, ज्ञान बुद्धि समझ उन्हें प्रदान करें पिता परमेश्वर, ताकि पिता परमेश्वर वो आपके नाम को अपने हृदय से धन्यवाद कर सकें, क्योंकि प्रभु तू ही धन्यवाद के योग्य है, तू ही धन्य है प्रभु। जो उपकार प्रभु जी आपने हम सब के ऊपर किया है प्रभु, उन उपकारों के लिए पिता हम आपको हृदय से धन्यवाद दे सके परमेश्वर।
सच में प्रभु जी हम प्रार्थना करते हैं प्रभु आज की सुबह में प्रभु उन लोगों के लिए प्रभु जिनका प्रभु आज के दिन में जन्मदिन है प्रभु जी, धन्यवाद करते हैं प्रभु उनके जीवनों के लिए कि बीते साल प्रभु जी आपने उन्हें संभाला हर एक खतरे मुसीबतों से, हर एक दुख बीमारी से परमेश्वर, और प्रभु जी बहुत ज़्यादा समस्याओं से उन्हें बचा कर एक नया साल उनके जीवन में दिया है प्रभु जी। आज की सुबह में एक नए साल को उनके जीवन में जोड़ने के लिए धन्यवाद करते हैं प्रभु। पिता उन्हें तेरे नाम से ब्लेस करते हैं, उनकी इच्छाओं को पिता आप पूरी करें, उनकी नीड्स को आप पूरी करें पिता, और उन्हें प्रभु मुंह मांगा वरदान प्रभु आप उन्हें दें पिता परमेश्वर, उनकी विशेष को आप पूरी करें प्रभु। धन्यवाद करते हैं प्रभु जी आज के दिन में हर एक के साथ में आपकी उपस्थिति को मांगते हैं प्रभु। हर एक को दुर्घटनाओं से, खतरे मुसीबतों से बचाएं प्रभु। प्रभु जिन लोगों के जीवनों में कर्जे हैं प्रभु जी, उनके कर्जों से छुटकारा देकर प्रभु उन्हें उत्तम और भली वस्तुओं से आप तृप्त करें पिता परमेश्वर। धन्यवाद करते हैं प्रभु जी, सब कुछ आप आपके हाथों में सौंपते हैं प्रभु। जिन लोगों के प्रभु रिश्तेदार या फिर प्रभु कोई भी जानने वाला, कोई भी क्लोज प्रभु हॉस्पिटल में एडमिट है प्रभु जी, उन हॉस्पिटल में एडमिट हर एक पेशेंट के लिए प्रार्थना करते हैं प्रभु कि आप उन्हें हील करें प्रभु, ताकि जल्द से जल्द प्रभु वो रिकवर होके घर आने पाए पिता, और वो आपके नाम की महिमा कर सके पिता। धन्यवाद करते हैं प्रभु जो अपने काम के लिए प्रभु घर से बाहर या फिर इंडिया से बाहर या फिर कहीं भी जा रहे हैं पिता, उनके कामों को सफल करें, उन्हें प्रोटेक्ट करें पिता। सब कुछ आपके हाथों में सौंपते हैं, सबको आपके सुरक्षा दायरे में रखते हैं। धन्यवाद करते हैं प्रभु कि आपने हमारी प्रार्थना का उत्तर हाँ और आमीन में दिया। यीशु के सामर्थी नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।